Hello Dosto, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, आज हम आपको Gurudwara Baba Gurditta ji के दर्शन करवाने जा रहे हैं, जो कि कीरतपुर शहर में है। दोस्तों, कीरतपुर शहर बहुत बड़ा शहर नहीं है, ये एक छोटा सा कस्बा है और जिसमें टोटल 22 गुरुद्वारे हैं। और Gurudwara Baba Gurditta ji वहाँ बहुत मशहूर गुरुद्वारा है और मनाली रोड कीरतपुर होके ही जाता है। कीरतपुर से मनाली 250 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। और दोस्तों, Baba Gurditta ji का जन्म 1613 ईस्वी में जिला मोगा पंजाब में हुआ। आप जी ने सिखों के पहले पातशाही बाबा श्री गुरु नानक देव जी के बड़े सुपुत्र बाबा श्री चंद जी से शिक्षा ग्रहण की और फिर उनके चेले बन गए। दोस्तों, Gurudwara Baba Gurditta ji को दो रास्ते जाते हैं। ये जो रास्ता है ये सड़क का रास्ता है, इसमें गाड़ियां वगैरह जाती हैं और दूसरा रास्ता सीढ़ियों का रास्ता है, वो आगे की तरफ से है, उधर से हम पैदल जा सकते हैं। दोस्तों, Baba Gurditta ji इधर 12 महीने संगत आती है और ये अपने आप में बहुत पूरे हुए हैं। यहाँ पर जो भी मन्नत लेकर इंसान आता है उनकी मन्नत पूरी होती है और यहाँ पर दुकानें 12 महीने लगी रहती हैं। और दोस्तों, इनको कहा जाता है कि Dhan Dhan Baba Gurditta ji, दीन दुखियों का टिक्का जी, जो वर Manggeya so var ditta ji, क्योंकि यहाँ पर जो भी मुरादें सच्चे दिल से मांगी जाती हैं वो यहाँ पर पूरी होती हैं। और दोस्तों, इस गुरुद्वारे में बहुत ज़्यादा महत्ता है और इधर काम अभी भी चल रहा है। पहले ये गुरुद्वारा छोटा था लेकिन अब बहुत बड़ा बन चुका है। इधर ये बाहर इनके लिए पैर धोने की व्यवस्था की गई है, क्योंकि पैर अंदर धोने के बाद ही अंदर जाया जाता है। और ये साइड में इधर वॉश बेसिन का इंतज़ाम किया गया है। पैर धोने के बाद 3-4 सीढ़ियों से होकर जाया जाता है। और अब कोरोना काल में इधर सैनिटाइज का इंतज़ाम भी किया गया है। दोस्तों, फिर इस रास्ते से आगे हम अब निशान साहिब जाएंगे, क्योंकि पहले सबसे हम निशान साहिब में माथा टेकते हैं, फिर उसके बाद अंदर दर्शन करने जाएंगे। दोस्तों, ये निशान साहिब इतनी ऊंचाई में है कि दूर दूर के गांव तक इनके दर्शन किए जाते हैं। और Baba Gurditta ji भी एक ऊंची पहाड़ी पर स्थित है, जिनको कि पूरे गांव के लोग वहां से इनके दर्शन कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम इनकी परिक्रमा करेंगे। और ये जो यहाँ पर एक नीम का पेड़ है, ये अब किसी कारण से ना सूख गया था और अब उसकी जगह पर नया नीम का पेड़ लगाया गया था, तो अब ये वही हरा भरा दिख रहा है। और इधर ये कथा कीर्तन हर टाइम होता रहता है।
और ये जो दूसरा रास्ता है ये बाबा गुरदित्ता जी के दूसरी साइड से आता है, क्योंकि मोटरसाइकिल अब सीधे ऊपर जाते हैं। पहले इतनी व्यवस्था यहाँ पर नहीं की गई थी, मगर अब इन्होंने बाबा जी ने बहुत बड़ा बनवा दिया है। इधर सेवा हर टाइम चलती रहती है। और ये गुरुद्वारे का फ्रंट साइड है। इसके बाद ये जो बिल्डिंग आप देख रहे हैं ये पूरा लंगर हाल है। यहाँ पर 12 महीने लंगर की सेवा चलती रहती है।
तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे और शेयर कर दे। धन्यवाद।